नमस्कार दोस्तों, अब तक हमने संज्ञा सर्वनाम के बारे में जानकारी प्राप्त की है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में हम विशेषण के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। विशेषण जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। और आसान शब्द में कहे तो विशेषण वे शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। वे हमें यह बताते हैं कि संज्ञा या सर्वनाम कैसा, कितना, कौन सा आदि है। जैसे- लाल किताब, सुंदर लड़की, मीठा फल, तेज धावक। विशेषण के चार भेद हैं: गुणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण के भी दो भेद हैं: निश्चित परिमाणवाचक विशेषण, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण के भी दो भेद हैं: निश्चित संख्यावाचक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आइए इन सभी विशेषणों के बारे में जानकारी प्राप्त करें। गुणवाचक विशेषण वे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रंग, आकार, दशा आदि की विशेषता बताते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे- यह आकाश नीला है, यह नीम का पत्ता कड़वा है, यह गुलाब लाल है, यह पक्षी बहुत छोटा है, यह फल बहुत बड़ा है। परिमाणवाचक विशेषण जिन शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम के माप तोल या मात्रा का ज्ञान होता है उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। इसके दो भेद हैं। निश्चित परिमाणवाचक विशेषण जिस शब्द से निश्चित मापतोल का बोध हो उसे निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे बीस मिनट, पाँच रुपए, तीन लीटर दूध।
अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जिस शब्द से अनिश्चित मापतोल का बोध हो उससे अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। या आसान शब्द में कहे तो जिस शब्द से निश्चित मापतोल का बोध ना हो उसे अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे सारा दिन, कई किताबें, सबसे ऊंचा पहाड़, गहरा कुआं। संख्यावाचक विशेषण। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या से संबंधित विशेषता का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। इसके भी दो भेद हैं। निश्चित संख्यावाचक विशेषण। जिस शब्द से निश्चित संख्या का बोध हो उसे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ पर एक फूल है, पानी में दो बच्चे खेल रहे हैं। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। जिस शब्द से अनिश्चित संख्या का बोध हो उसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे कुछ, अनेक, बहुत, सारे, सब, थोड़े, कई, अनेक आदि। मेरे पास बहुत सारी किताबें हैं। जंगल में अनेक पेड़ हैं। कई लोग बस का इंतजार कर रहे हैं। सार्वनामिक विशेषण। जो सर्वनाम शब्द किसी संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता बताते हैं उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे वह कार बहुत पुरानी है। इस वाक्य में वह सर्वनाम है और कार संज्ञा है। वे बच्चे बहुत शरारती है। इस वाक्य में वे सर्वनाम है, बच्चे संज्ञा है। इन दोनों वाक्य में वह, वे ये सार्वनामिक विशेषण है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।